दिल्ली जनसंवाद रैली, दिल्ली की पहली रैली में उपस्थित भारतीय जनता पार्टी की प्रखर नेत्री, दिल्ली ही नहीं वरन पूरे देश के दिलों में, देश के लोगों के दिलों में निवास करने वाली, अपने कैरियर की शुरुआत अभिनय से लेकर और राजनीति के क्षेत्र में जिन्होंने अपने कर्तृत्व से एक मुकाम हासिल किया है, ऐसी नेत्री हमारे लिए गर्व का विषय है, गौरव का विषय है कि जिनका जन्म भी दिल्ली में हुआ है। ऐसी नेत्री, प्रखर वक्ता श्रीमती स्मृति ईरानी जी, जो हमारी केंद्रीय मंत्री भी हैं, उनका हम बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं भारतीय जनता पार्टी दिल्ली प्रदेश की इस प्रथम जनसंवाद रैली में। मैं चाहूंगा आप जोरदार तालियों के साथ उनका अभिनंदन स्वागत करें, जिनकी दहाड़ से, जिनकी वाणी से संसद से लेकर अमेठी से लेकर संसद तक जो बात वो कहती हैं उस बात में असर होता है। हमारी यहाँ मंच पर उपस्थित दिल्ली प्रदेश के प्रभारी और भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं में लोकप्रिय, सभी से सुलभ और हमारे लिए सब कार्यकर्ताओं के प्रेरणा स्रोत ऐसे बड़े भाई आदरणीय श्याम जाजू जी हमारे बीच में हैं। एक बार जोरदार तालियों के साथ उनका अभिनंदन स्वागत। विद्यार्थी परिषद युवा मोर्चा से लेकर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में और आज हमारे दिल्ली के सह प्रभारी एक भाई के नाते जिनका हमेशा मार्गदर्शन और व्यवहार मिलता है, कार्यकर्ताओं के लिए हमेशा प्रेरणा का केंद्र बने, ऐसे हमारे राष्ट्रीय मंत्री और दिल्ली के सह प्रभारी आदरणीय तरुण चुग जी, जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन। और हमारे इस जनसंवाद रैली के संयोजक प्रदेश के महामंत्री भाई कुलजीत सिंह चहल जी, यहाँ उपस्थित पार्टी के पदाधिकारी, दिल्ली के हमारे तीनों महापौर, और पूरी दिल्ली के अंदर लाखों लोग लगभग तीन हजार स्थानों पर जो आज इस जनसंवाद रैली के माध्यम से कनेक्ट हुए हैं, अपने मोबाइल के माध्यम से, फेसबुक पेज पर, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर, सोशल मीडिया के जिन जिन माध्यमों का उपयोग करके आज जो लाखों कार्यकर्ता, लाखों दर्शक, लाखों सुनने वाले का समर्थक आज जो कनेक्ट हुए हैं, उन सबको भी मैं दिल की गहराइयों से प्रणाम करता हूं, नमस्कार करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। आज की जनसंवाद रैली प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र modi जी के दूसरे कार्यकाल के प्रथम वर्ष की उपलब्धियों को लेकर जनता के बीच जाना है। कोरोना संकट है, भारतीय जनता पार्टी नित निरंतर नए प्रयोग करती रहती है और उसमें एक अनूठा प्रयोग शायद ही किसी राजनीतिक पार्टी ने जनता से कनेक्ट होने के लिए इस तरह का प्रयोग किया हो। भारतीय जनता पार्टी ही एकमात्र ऐसी पार्टी है, ये पहला प्रयोग जो virtual rally के माध्यम से हम लाखों लोगों से कनेक्ट होंगे, उनकी बात सुनेंगे, अपनी बात को कहेंगे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जनोन्मुखी काम करती है, जनोन्मुखी जनसेवा के काम करती है। इस virtual rally में हमारे तमाम ऐसे फेसबुक पेज को चलाने वाले जो शायद भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता भी नहीं होंगे, लेकिन समाज के प्रति जिनकी जिम्मेदारी है, दिल्ली और देश के प्रति जिनकी जिम्मेदारी है, ऐसे लोगों से हमने संपर्क किया। ऐसे लगभग एक हज़ार ट्विटर हैंडल के लोग भी हमारे साथ जुड़े हैं, जो अपने ट्विटर हैंडल को शेयर करके अधिक से अधिक जगह इस जनसंवाद रैली के संदेश को भेजेंगे। बहुत बड़ा संकट जो इस समय दिल्ली और देश में है, कोरोना महामारी संकट। वास्तव में जब से कोरोना वैश्विक महामारी का संकट देश और दिल्ली में आया है, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने अपने सेवा कार्यों के माध्यम से लोगों की भरपूर मदद की है।
हमने लगभग छब्बीस हजार कार्यकर्ताओं ने दिल्ली के अंदर एक करोड़ लोगों तक हम लोगों ने भोजन पैकेट डिस्ट्रीब्यूशन का काम किया है। मुझे ध्यान आता है जिस समय कोरोना संकट शुरू हुआ था, लॉकडाउन वन था, लोगों के फोन आने शुरू हो गए थे। कोई ट्विटर पर ट्वीट करके भी अगर कोई सेवा का काम कहता था तो हमारे कार्यकर्ता अपने जान की परवाह किए बिना भी वहां पर सेवा काम करने के लिए जाते थे। और ये जो असीम उत्साह और ये सेवा का काम ये भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने अपनी मेहनत और लगन के साथ जनसेवा के उद्देश्य से किया है। क्योंकि पार्टी मानती है पंडित दीनदयाल उपाध्याय के एकात्म मानववाद विश्वास, एकात्म मानववाद के सिद्धांत में विश्वास रखते हैं। एकमात्र मानव मात्र की सेवा करना हमारा लक्ष्य है। राजनीति हमारे लिए साधन नहीं है, राजनीति हमारे लिए साध्य है। इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए हम सब कार्यकर्ताओं ने लगभग इकतीस लाख राशन की किट्स, जिसमें एक किट के अंदर पंद्रह-पंद्रह दिन का राशन हमने इकतीस लाख लोगों तक पहुंचाया है। उस समय हमने ये नहीं देखा कि दिल्ली सरकार क्या कर रही है, दिल्ली सरकार क्या नहीं कर रही है, लेकिन अपने फर्ज को, समाज के प्रति जिम्मेदारी को निभाते हुए हमने ये काम प्रारंभ किया और आज भी कर रहे हैं। आने वाले समय में भी जिस तरह संकट बढ़ रहा है, दिल्ली सरकार हाथ पर हाथ धरे बैठी है, उनके अस्पतालों का हाल बुरा है, वो टेस्टिंग कराने से डर रहे हैं, लोगों को टेस्टिंग कराने के लिए मना कर रहे हैं। उनके तंत्र जो टेस्टिंग कराना चाहिए वो आज टेस्टिंग कराने से पीछे हट रहे हैं। ट्रेसिंग नहीं हो रही है। अस्पताल हैं, उन अस्पतालों के जिस तरह के दृश्य देखने को मिल रहे हैं, मन बहुत दुखी होता है जिस समय अस्पतालों के दृश्य देखने को मिलते हैं कि एक तरफ लाश है और उसी लाश के बीच में मरीज लेटा हुआ है और इलाज हो रहा है। और ऐसे में हैरानी और दुख इस बात से होता है कि हमारी दिल्ली सरकार के जो मुखिया हैं वो बयान देते हैं कि हम तीस हजार बेड्स की व्यवस्था करेंगे, लेकिन असलियत में ऐसा कुछ नहीं हो पाता है। वो कहते हैं कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाएंगे, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बढ़ा।
तकलीफ ये होती है कि आज दिल्ली के लोग बहुत परेशान हैं और उस परेशानी में उनका दर्द, तकलीफ जो दिल्ली सरकार को, दिल्ली के सरकार के अस्पतालों में जिस तरह इलाज होना चाहिए, समझनी चाहिए, वो उन्होंने नहीं समझी है। मैं दिल्ली के मुख्यमंत्री साहब से ये निवेदन करता हूँ कि कम से कम आप जो विज्ञापन पर पैसे खर्च कर रहे हैं वो मत खर्च करिए। जो दिल्ली के लोगों को इलाज पहुंचाने की ज़रूरत है, अपनी व्यवस्थाओं को बेहतर करने की ज़रूरत है, वो करिए। दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी इस संकट के समय में कोई भी राजनीति ना करते हुए हम जनता के साथ हैं, जनता की समस्याओं के साथ हैं इस संकट के समय में। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी ने फेज वन में जब राशन, भोजन, खाद्यान्न डिस्ट्रीब्यूशन का प्रोग्राम लिया और अब हमने निश्चय किया है कि हम इस प्रोग्राम को दूसरे रूप में face mask distribution, sanitiser distribution और इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए काढ़ा डिस्ट्रीब्यूशन का काम बड़े लेवल पर करेंगे। इसके लिए हम लोगों ने पूरी तैयारी कर ली है। हमने 10 लाख काढ़ा के पैकेट बनवाने का लक्ष्य लिया है। 1 लाख काढ़ा पैकेट बनवाने के ऑर्डर भी दे दिए हैं, जो एक दो दिन के अंदर हमारे कार्यकर्ता फेस कवर और सैनिटाइजर और इन सब चीज़ों को लेकर हम काढ़ा लेकर जनता के बीच जाएंगे, क्योंकि दिल्ली के दुख दर्द की चिंता भारतीय जनता पार्टी हमेशा करती है। मैं दिल्ली के नागरिकों से, दिल्ली की जनता से अपील करना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी इस दुख की घड़ी में आपके साथ खड़ी है। कंधे से कंधे मिलाकर जितनी मदद होगी भारतीय जनता पार्टी करेगी। दिन हो या रात हो, भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता इस कोरोना संकट में आपके साथ खड़ा है। हम इसके लिए डॉक्टर्स की एक टीम बनाई है जो जल्दी ही हेल्प डेस्क के रूप में काम करेगी। ये सब काम बिना सरकारी सहायता के एक संवेदनशील संगठन होने के नाते हम ये काम कर रहे हैं। ऐसे में आज हम लोग यहाँ पर जिस तरह से माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी के एक वर्ष के कार्यकाल में बहुत सारी उपलब्धियां बहुत सारी उपलब्धियों के बारे में चर्चा श्रीमती बहन स्मृति ईरानी जी करेंगी और आप लोगों से रूबरू होंगी। लेकिन दो बातें जरूर ऐसी हैं जो हर कार्यकर्ता के सीने में एक हमेशा रहती हैं। हम लोग बचपन से ही नारा लगाते थे, जहां हुए बलिदान मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है। वो नारा लगाते लगाते हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता बने हैं हमारे अंदर, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी मानती है कि हमारे लिए देश पहले है, पार्टी बाद में है और स्वयं आखिर में है। और इसलिए मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी का दिल की गहराइयों से बहुत हृदय और से धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने कार्यकर्ता और जनता की इस आग को, इस दिल के दर्द को समझा है और उन्होंने दूसरे कार्यकाल के पहले दो तीन महीने के अंदर उन्होंने ये काम किया है कि कश्मीर से धारा 370 और 35 से हटाने का काम किया है। दूसरी हम लोगों की बहुत बड़ी, हम लोगों के अंदर एक पूरे देश की एक भावना और जन भावनाओं का उबार था, जन भावनाओं का सैलाब, पीड़ा थी। हम लोग नारा लगाते थे, राम लला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे। इन भावनाओं का तमाम पार्टियों ने अपने अपने तरह से शोषण किया है, लेकिन हमारे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र modi जी ने उन भावनाओं की कद्र की है और उन्होंने अपने कार्यकाल के पहले ही निश्चय कर लिया और उसको पूरा किया। राम मंदिर मार्ग, राम मंदिर निर्माण के मार्ग को प्रशस्त करने का काम प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी ने किया है। बहुत सारी उपलब्धियां हैं, लेकिन मैं दिल्ली के परिप्रेक्ष्य में, राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में बहुत सारी उपलब्धियां हैं। हम आयुष्मान भारत योजना लागू की, एक करोड़ से ज़्यादा लोगों को पाँच लाख रुपए तक का इलाज मुफ्त में मिला। लेकिन दिल्ली के लिए बहुत सारी समस्याएं थीं और उन समस्याओं को भी पिछले एक वर्ष में जिस तरह से हमारे प्रधानमंत्री जी ने समझा है, वो वास्तव में बधाई के पात्र हैं। उन्होंने जिस तरह से दिल्ली की समस्याओं पर अपने नेतृत्व के माध्यम से, अपने काम के माध्यम से, अपने विजनरी विजन को लेते हुए दिल्ली के अंदर जो समस्याएं थी, जैसे अनऑथराइज कॉलोनी के रेगुलाइज करने का काम, पिछले कई वर्षों से कई सरकारें आई और गईं, इस पर कई चुनाव हुए, लेकिन उस समस्या का समाधान नहीं हुआ। दिल्ली में 1731 कॉलोनी का जो अनऑथराइज कॉलोनी, जहां के लोगों को मालिकाना हक नहीं था, उनको मालिकाना हक दिलाने का काम हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी की सरकार ने किया है। ये दिल्ली के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि थी। 40 लाख लोगों को इससे बहुत बड़ा फायदा, बहुत बड़ी राहत मिली है। दिल्ली में एक और समस्या पिछले 4-5 वर्षों से निकल कर आई थी। लोग प्रदूषण से परेशान थे। हम लोग जब भी सर्दी का मौसम आता था, दिवाली का मौसम आता था, लोग बहुत सारी अपील करते थे, हमें पटाखे नहीं चलाने हैं। बहुत सारे लोग पर्यावरण की चिंता करते थे, लेकिन सकारात्मक कदम किसी सरकार ने नहीं उठाए। यहाँ तक कि दिल्ली सरकार ने भी नहीं उठाए। केंद्र की सरकार ने हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी के नेतृत्व में राष्ट्रीय राजमार्ग मंत्रालय ने यहाँ पर राष्ट्र eastern peripheral expressway, western peripheral expressway बनाकर लगभग दिल्ली के बाहर से आने वाले जो दिल्ली में प्रदूषण फैलाने, फैलाने वाले ट्रकों की संख्या में 65% कटौती हुई, जिससे दिल्ली के अंदर प्रदूषण में भारी कमी हुई है। इसके लिए हम प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार करते हैं। दिल्ली के अंदर लगभग 700 झुग्गी कॉलोनी है, क्लस्टर है। दिल्ली सरकार, दिल्ली के मुख्यमंत्री जिसकी राजनीति करते हैं, लेकिन कोई उनके सुधार का कदम नहीं उठाया। हमारे प्रधानमंत्री जी ने झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोगों का दुख दर्द तकलीफ समझी और वहां पर रहने वाले लोगों को जो मूल सुविधाएं थी वो नहीं मिल रही थी, इसके लिए जहां झुग्गी वहीं मकान, उन्होंने इस योजना को दिल्ली में लागू किया है। और बहुत जल्दी कठपुतली कॉलोनी, जो बहुत बड़ी योजना जिसमें लगभग 4000 परिवारों को राहत मिलने वाली है, और इसी तरह से अन्य कॉलोनी में ये काम प्रारंभ होने वाला है। दिल्ली मेट्रो की बात करें तो मेट्रो के काम हमने तेजी से केंद्र सरकार ने प्रारंभ किए। ये बात दुर्भाग्यपूर्ण है कि हमारी दिल्ली की सरकार ने उस मेट्रो फेज के जो चौथा चरण का काम है उसमें बहुत सारी विघ्न बाधाएं डाली हैं, बहुत सारी अड़ंगेबाजी की है, जिसके कारण से जो चौथे चरण का काम है वो अभी तक रुका है। मैं दिल्ली के मुख्यमंत्री साहब से अपील करना चाहता हूं कि दिल्ली के लोगों को अच्छा और बेहतर साफ सुथरा ट्रांसपोर्ट मिले, साफ सुथरा परिवहन मिले, इसके लिए चौथे चरण को जो आपने रोक रखा है उसको अविलंब चालू किया जाए।
जो बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, जिस तरह से हाउस होल्ड इंडस्ट्रीज को दिल्ली के अंदर केंद्र सरकार ने, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी ने उस दुख दर्द को समझा है। जिस तरह से सीलिंग की तलवार हमारे तमाम लाखों छोटे-छोटे उद्यमियों, व्यापारी भाइयों के ऊपर लटक रही थी, उसको संज्ञान में लेते हुए, उसकी संवेदनशीलता को देखते हुए हमने केंद्र सरकार की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी के नेतृत्व में लगभग 20 लाख हाउस लो हाउस होल्ड इंडस्ट्रीज को जो 5 किलो वाट और 5 लेबर पर से अधिक रखने पर जिनको सीलिंग की तलवार थी, उनको हमने 11 किलो वाट और 9 लेबर का लाइसेंस देकर, जिसमें उनको कोई भी रुकावट नहीं आने वाली, घर के अंदर वो अपना छोटा-मोटा उद्योग चला सकते हैं, इंडस्ट्री चला सकते हैं, ऐसा मार्ग उनके लिए प्रशस्त किया। ये सब हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी की जो विजनरी, जो, जो उनका सूझबूझ है, जो उनकी दूरदर्शिता है, जिसके कारण से आज दिल्ली के अंदर हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी के सरकार ने बहुत सारे कदम उठाए हैं और दिल्ली देश की राजधानी है। देश में जो कदम हमारे प्रधानमंत्री जी ने उठाए हैं, वो कदम, उन कदमों से, उन निर्णयों से, उन नीतियों से दिल्ली के लोगों को अधिक से अधिक लाभ पहुंचेगा। और अंत में मैं इतना जरूर कहना चाहता हूं कि जिस तरह से आज भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता इस कोरोना महामारी से लड़ने के लिए तैयार हैं, हम अपने प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी के इस वचन पर कि दो गज की दूरी है बहुत जरूरी, इस संदेश को हम जागरूकता अभियान के तहत जागरूकता अभियान के तहत चलाएंगे और अधिकतर लोगों तक पहुंचेंगे और इस कोरोना महामारी संकट से हम जनता को बचाएंगे। ये संकल्प के साथ हम इस जनसंवाद रैली में अपनी बहन स्मृति ईरानी को तो सुनेंगे ही, और इसके साथ-साथ मैं भारतीय जनता पार्टी के हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जगत प्रकाश नड्डा जी का बहुत-बहुत आभार और धन्यवाद करता हूं कि जिस तरह से उन्होंने virtual rally को करने का निर्णय लिया है, पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने, उससे हम जनसंवाद करके जनता के बीच जाकर हम हमें अपनी बात को कहने का मौका भी मिलेगा और हम जो सेवा काम कर रहे हैं वो जनता के बीच ले जा पाएंगे। आपने हमें इतने ध्यान से सुना और, अ, हमें भारतीय जनता पार्टी की तरफ से हमने जो बात कही, इसके लिए आपका सबका, कार्यकर्ताओं का जो अपने सोशल मीडिया के माध्यम से सुन रहे हैं, उनका मैं हृदय की गहराइयों से बहुत-बहुत धन्यवाद, आभार करता हूं। बहुत-बहुत धन्यवाद। विशेष रूप से।